Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी PFMS पोर्टल के ऊपर, जो आपका पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम है। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास जो आप एक्सपेंडिचर आप कर रहे हो, एक्सपेंडिचर करने से पहले, बिकॉज जब आपने एक्सपेंडिचर क्रिएट करना है देन उसके बाद उसको जब आप अप्रूव करोगे तो वो तब तक अप्रूव नहीं होगा जब तक आपका Account Activate नहीं होगा। तो सबसे पहले आपने अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है PPA को जनरेट करने से पहले, अदरवाइज़ आपका जो PPA है वो जनरेट नहीं होगा और जो आपकी जो ट्रांजैक्शन होगी वो आपकी कंप्लीट नहीं हो पाएगी। इसलिए सबसे पहले आपको अकाउंट को क्या करना पड़ेगा, जो भी आपके मिड डे मील का अकाउंट जो आपने यहाँ पर दिया हुआ है या फिर आपने समग्र शिक्षा अभियान के अंडर जो भी आपने अकाउंट किया हुआ है उसको आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। उस एक्टिवेशन का प्रोसेस क्या है वो बताएंगे हम आपको इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, बिकॉज एक वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ते हैं। तो अगर आपको लगता है कि यहाँ पर आपको इस चैनल के थ्रू आपको एक ऑथेंटिकेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं बताता हूँ कि अगर आपने अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है तो वो ना तो आपका डाटा एंट्री जो डाटा ऑपरेटर होगा उसके अकाउंट से होगा और ना ही आपका अप्रूवर के अकाउंट से होगा। वो सिर्फ और सिर्फ जो एडमिन का अकाउंट मिला हुआ है वहीं से ही आपका होगा। तो जिन स्कूल्स को या जिस जिन ब्लॉक्स को या फिर जिस डीडीओ ने आपको अगर आपका एडमिन अकाउंट प्रोवाइड करवा दिया हुआ है देन आप इसको कर सकते हो। अदर जिन्होंने जिन्होंने प्रोवाइड नहीं करवाया हुआ तो वो मे भी शायद उन्होंने वो खुद ही कर दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम लॉगिन करेंगे एक एडमिन अकाउंट में एंड देन वहाँ पर चेक करेंगे कि हमारा जो अकाउंट है वो एक्टिवेटेड है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसको आपने एक्टिवेट कैसे करना है। पर मैंने लॉगिन किया हुआ है एक स्कूल अकाउंट में और ये एक एडमिन अकाउंट है और एडमिन अकाउंट में मैंने लॉगिन किया हुआ है। यहाँ पर आपने इस तरफ देखना है, इस तरफ इस तरफ जाइए और यहाँ पर आप देखिए कि बैंक कहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मुझे मिल गया बैंक। अब बैंक में फर्दर आपको मिलेगा एक option account activation e payment. तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है अकाउंट एक्टिवेशन ई पेमेंट। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक न्यू विंडो आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा सिस्टम। देखिए यहाँ पर जो आपके सामने एक्टिवेशन ऑफ बैंक अकाउंट ये वाला जो ऑप्शन है वो आपके सामने डिस्प्ले करवा दिया हुआ है। अब इस एडमिन अकाउंट में क्या हुआ पड़ा है, अकाउंट नंबर ये वाला है, स्कीम कौन सी है PV67 जो आपकी मिड डे मील की स्कीम है। तो ये इसका स्टेटस क्या है, एक्टिवेटेड है। ये स्कीम यहाँ पर ऑलरेडी स्कीम यहाँ पर ऑलरेडी एक्टिवेटेड है।
अब हम बात करेंगे कि अगर हमने इसमें एसएसए वाली जो P V sixty two sixty two है उसको हमने यहाँ पर एक्टिवेट करना है तो वो हम कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है ना स्कीम, सिलेक्ट स्कीम, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ पी बी टू सिक्सटी टू। तो यहाँ पर आ गया पंजाब समग्र शिक्षा अभियान पी बी टू सिक्सटी टू। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो मैं यहाँ पर करूँगा सर्च। जब मैं यहाँ पर सर्च करूँगा तो यहाँ पर देखिए मेरा जो अकाउंट नंबर है, जो मेरा एक्सिस बैंक के साथ यहाँ पर क्या है कनेक्टेड है, वो यहाँ पर इसने यहाँ पर डिस्प्ले करवा दिया। अब यहाँ पर इसको मैं करूँगा चेक, सिलेक्ट कर लिया मैंने, मैंने इसके साथ करना है, तो यहाँ पर मैं करूँगा इसको चेक एंड then यहाँ पर आपका जो इफेक्टिव डेट है वो यहाँ पर वही रहेगी जब आप उसको कर रहे हो। बस यहाँ पर ध्यान रखना आपने अकाउंट एक्टिवेशन टाइप, ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर आपका आएगा e payment using print advice, आपने ये वाला जो पोर्शन है इसको क्लिक करना है। आपने e payment using digital signature को बिल्कुल भी आपने ये नहीं करना है, इसको बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को आप याद रखना। आपने जब भी करना तो आपने करना है e payment using print advice. आप यहाँ पर क्लिक करोगे एंड then इसको आप क्या कर दोगे, सबमिट कर दोगे। मैं सबमिट करके आपको बताता हूँ एक, मैं इसको क्या करता हूँ सबमिट करता हूँ। जैसे मैं इसको सबमिट करूँगा, I confirm that the correct account has been enabled, और मैंने इसको ओके कर दिया। रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली। अब यहाँ पर देखिए pending for activation for approval, तो ये आपका स्टेटस है वो आपका पेंडिंग चल रहा है, तो ये आपका एक्टिवेट हो जाएगा एंड then जो आपका सिस्टम है वो आपका जो अकाउंट है वो आपका एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पर बस इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपने यहाँ पर करना है वो आपने करना है e payment using print advice, यही आपका होना चाहिए। आपने जो डिजिटल सिग्नेचर है वो आपने नहीं करना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो Bank Account है उसको आपने एक्टिवेट कैसे करना है, अगर आपका ऑलरेडी एक्टिवेटेड है तो आपने उसको कैसे चेक करना है। तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much, जय हिंद।